हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target with Suresh Baudh में। तो फ्रेंड्स देखिएगा, आज हम Agriculture की चौथी क्लास लेकर आए हैं और जो थर्ड क्लास थी उसमें हमने जाना जितने भी हमारे राइस क्रॉप यानी कि चावल की खेती से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे और साथ ही साथ हमने चावल की खेती के बारे में पूर्ण रूप से डिटेल में हमने जाना, ठीक है, क्योंकि ये राइस हो गया, वीट और ये कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉप्स होती है जैसे शुगर केन, इनसे क्वेश्चन काफ़ी बनते हैं, तो इनके सभी जितने टॉपिक्स इंपॉर्टेंट थे उनके बारे में हमने चर्चा की। आज जो इसी पार इसी का कर्म है वीट की खेती यानी कि गेहूं की खेती के बारे में हम जानकारी लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और जितने भी इंपॉर्टेंट होंगे उसमें हम क्या कर देंगे, डबल क्लिक, और साथ ही साथ वीडियो के चलते चलते हम क्या करेंगे, आपको इंपॉर्टेंट बता देंगे कि इसमें महत्वपूर्ण कौन सा है LEO के एग्जाम के लिए, ठीक है। और Agriculture के जितने हमारे स्टूडेंट हैं वो सभी, मतलब उन सभी के लिए ये जितने भी हम पढ़ा रहे हैं ये सभी इंपॉर्टेंट है और LEO के लिए हम आपको टिक मार देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और अंत में हमने LEO के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जितने क्वेश्चन बनेंगे वीट से यानी कि गेहूं की खेती से वो भी रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स चलते हैं, समय को नष्ट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, आप सभी लोग जानते हैं वीट का बॉटनिकल नेम क्या होता है, Triticum aestivum. Two is ten two N is equal to forty two होता है, ठीक है फ्रेंड्स। जो इसकी फैमिली होती है वो घास कुल की फैमिली होती है, यानी कि पोएसी या ओब्लिक ग्रेमिनी हम कह सकते हैं। ओरिजिन प्लेस जो इसका है वो है साउथ वेस्ट एशिया यानी कि टर्की है। चलते हैं फ्रेंड्स, एरिया के बारे में हम बात करें तो एरिया यूपी का इंपॉर्टेंट है। इसमें एरिया की बात करें यूपी, एमपी, पंजाब यानी कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा एरिया है किसका, वीट का, गेहूं की खेती का, जबकि उत्पादन भी यूपी में ही होता है, ठीक है फ्रेंड्स। उत्पादन और एरिया दोनों ही इम्पोर्टेंट है। और जबकि प्रोडक्टिविटी की बात करें, प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता, कम क्षेत्र में अधिक उत्पादन कौन सा देता है, वो देता है पंजाब, यानी कि पंजाब में सबसे ज़्यादा उत्पादकता होती है 45 क्विंटल पर हेक्टेयर। क्यों होती है फ्रेंड्स? वो इसलिए होती है क्योंकि जितने भी ये गेहूं की खेती है पंजाब में, पंजाब में क्या पूरी इरीगेटेड फैसिलिटी यानी कि पूर्ण रूप से सिंचाई है और साथ ही साथ ये क्या करता है अधिक रूप में न्यूट्रिएंट का भी यूटिलाइज करता है। इनकी जितने भी पोषक तत्व पर वो होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये सभी चीज़ें पंजाब क्या करता है अधिक से अधिक इनका प्रयोग करता है और साथ ही साथ यहाँ सिंचाई की व्यवस्था भी बहुत अधिक सही है। इसीलिए क्या है कि इसीलिए क्या है यहाँ की उत्पादकता यानी कि प्रोडक्टिविटी भी अधिक है, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं थोड़ा इनका क्लासिफिकेशन भी हम जान लेते हैं। तो देखिएगा ब्रेड वीट आपको करना है, इसमें जितनी भी वर्गीकरण है ब्रेड वीट की जो इसका बॉटनिकल नेम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, यानी कि जो ट्रिटिकम एस्टिवम है जिसका टू एंड फोर्टी टू है, इसको क्या कहते हैं, ब्रेड वीट भी कहते हैं, यानी कि खाने का गेहूँ भी इसका ही कहते हैं। देखा ये लिखे हुए कुछ इसमें पॉइंट। यह भारत में गेहूं के कुल क्षेत्र का 95% एरिया है, यानी कि इंडिया की बात करें तो 95% एरिया पूर्ण रूप से करता है। ये क्या है, एक हेक्साप्लोइड है। कई बार पेपरों में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है, आप इसको क्लिक मार देगा। ब्रेड वीट क्या है, हेक्साप्लोइड है, यानी कि six X. Good for chapati making, ये क्या है, चपाती बनाने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और इंडिया में ये इंट्रोड्यूस कहाँ से की गई, इंडिया में इंडिया में इंट्रोड्यूस इंडिया में इंट्रोड्यूस की गई मैक्सिको द्वारा, मतलब मैक्सिको से किसके द्वारा, बोरलॉग यानी कि एनजी बोरलॉग, सभी लोग जानते हैं नॉर्मन ई बोरलॉग के द्वारा ये इंडिया में लाई गई। ठीक है फ्रेंड्स, आप सभी लोग जानते हैं नॉर्मन ई बोरलॉग क्या थे, पहले Agriculture नोबेल प्राप्तकर्ता। देखा है Mexican dwarf wheat responsible for green revolution, और ये जो ये वीट था ना, ये रिस्पॉन्सिबल था किसके लिए, हरित क्रांति के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं सेकंड की तरफ, ड्यूरम यानी कि मैक्रोनी वीट भी इसको कहा जाता है। ठीक है, macaroni wheat Triticum durum two N equal to twenty eight होता है। जी हाँ, भारत के गेहूँ के कुल यानी कि भारत में गेहूँ के कुल चार प्रतिशत एरिया, कितना फोर परसेंट एरिया क्या करता है, कवर करता है। ये क्या है, टेट्रापोलाइड है, थ्री एक्स है, यूज्ड फॉर सूजी सेमैया। ठीक है, सूजी बनाने के काम आता है, सेमैया बनाने के काम आता है। जिसकी वैरायटी है ना इंपॉर्टेंट, वो क्या है, जयराज और मालविका। क्या है, ये दो वैरायटी है किसकी, ड्यूरम के ट्रिटिकम। आपको क्या करना है, मैक्रोनी वीट का नाम याद करना है। मैक्रोनी वीट का बॉटनिकल नेम क्या है, ट्रिटिकम ड्यूरम। ठीक है, इसमें ज़्यादा आपको यूज़ करने के लिए कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। जबकि ट्रिटिकम एस्टिवम की बात करें तो ये हेक्साप्लॉइड है, कई बार पेपरों में पूछा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं इमर वीट। इमर वीट को किसे कहते हैं, ट्रिटिकम डाइकोकम। ये तीनों का क्या कर लीजिएगा आप, बॉटनिकल नेम याद कर लीजिएगा, यही आपके लिए पेपर के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। और साथ ही साथ ये इट इज़ हेक्साप्लॉइड। ठीक, तो फ्रेंड्स ये क्या है, देखा इमर वीट को क्या है, ट्रिटिकम डाइकोकम भी कहते हैं। यह भारत के कुल क्षेत्रफल का एक परसेंट ज़्यादा क्षेत्रफल कवर नहीं करता। और कौन सा एरिया करता है, साउथ इंडियन एरिया क्या करता है, साउथ इंडियन एरिया में ये ज़्यादा कवर करता है। ठीक है, जो डिश होती है उपमाव, ये भी इसी के द्वारा बनाया जाता है, इमर वीट के द्वारा यानी कि ट्रिटिकम डाइकोकम के द्वारा बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आप सभी लोगों को ये इतना काफ़ी क्लियर हो चुका होगा कि वर्गीकरण यानी कि इसका जो क्लासिफिकेशन है, बस आपको तीन का तीनों का क्या करना है, बॉटनिकल नेम के याद कर लीजिएगा। तो जितने भी LEO के एग्जाम के हमारे फ्रेंड्स हैं वो सभी का ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स क्लाइमेट की बात करें, वीट के क्लाइमेट, वीट के क्लाइमेट के लिए क्या चाहिए, उष्ण और उपोष्ण जलवायु वाले क्षेत्र में उगाई जाती है। जहाँ क्या होगी, उष्ण जलवायु होगी और उपोष्ण जलवायु होगी, वहाँ ये उगाई जाती है। तो फ्रेंड्स हम बड़े बड़े तौर में कहें, जब इसकी सोइंग टाइम होता है वो होता है अक्टूबर नवंबर। आप सभी लोग जानते हैं गेहूँ क्या एक रबी सीजन की क्रॉप है। ठीक है, इसका जो अक्टूबर नवंबर में क्या सोइंग होती है उस समय टेम्परेचर क्या होता है, बिल्कुल लो होता है। जबकि जब ये पकने का टाइम होगा इसका, उस समय टेम्परेचर काफ़ी हाई जाता है, यानी कि मार्च और अप्रैल में इसकी कटाई हार्वेस्टिंग भी होती है। तो ठीक है फ्रेंड्स, कटाई के टाइम पे क्या चाहिए, ह्यूमिड यानी कि काफ़ी गर्म टेम्परेचर चाहिए, हॉट टेम्परेचर चाहिए। और देन जिस समय हम इसकी सोइंग करेंगे उसको क्या है, कूल टेम्परेचर चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखा यह पाला व ठंड को सहन कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है पाला, क्योंकि इस समय क्या इसकी सोइंग होती है जब पाला पड़ता है। गेहूँ के बीज अंकुरण के लिए आदर्श तापमान, जो इसका जो दिखेगा अंकुरण के लिए, जर्मिनेशन के लिए कितना ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए, वो चाहिए ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड। जबकि C three and long day plant, ये क्या है, एक सी थ्री प्लांट है, LEO के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। C three and long day plant है। और वानस्पतिक वृद्धि के लिए क्या चाहिए, मैंने क्या बोला, वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए कूल एंड मॉइस्ट टेम्परेचर चाहिए, जबकि ग्रेन फॉर्मेशन के टाइम पे जब दाना बन रहा होगा उस समय क्या चाहिए, गर्म वेदर चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, LEO के लिए C three and long day plant इसमें याद कर लीजिएगा, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेगा। आप सभी को हमने बता दिया है रबी सीजन की क्रॉप है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी बनेगी। सीड रेट की बात करें तो सीड रेट काफ़ी बार पूछा गया, तो आप सभी लोग याद कर लीजिएगा। सीड रेट ये क्या है, नॉर्मल सोइंग के लिए सौ के जी पर हेक्टर, इसको याद कर लीजिएगा। नॉर्मल सोइंग के लिए कितना चाहिए, सौ के जी पर हेक्टर चाहिए होगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों को एक कमेंट बॉक्स में हमें आंसर देना है, कमेंट बॉक्स में आप आंसर दीजिएगा। यदि एक हेक्टेयर के लिए सौ के जी बीज की आवश्यकता पड़ती है तो एक नाली, अगर किसी ने हमारी वीडियो देखी है जितने कन्वर्जन नाली में कितना स्क्वायर मीटर होता है और एक हेक्टेयर में कितना वर्ग स्क्वायर मीटर होता है, तो आप हमें बताएंगे कि एक नाली के लिए कितना केजी सीड चाहिए होगा। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। हमने हम कहा ना आपके कमेंट्स ही क्या करेंगे, हमें स्टिमुलेट करेंगे आगे वीडियो बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स हमें बताइएगा एक नाली में कितना केजी बीज चाहिए होगा, कितना केजी सीड चाहिए। यदि किसी बीज का बीज दर सौ के जी पर हेक्टर है तो एक नाली में कितना बीज की आवश्यकता होगी। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। स्पेसिंग, स्पेसिंग की बात करें, कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट करिएगा, जितने भी हम क्वेश्चन पूछते आ रहा है नहीं आ रहा, सभी लोग इसमें कमेंट जरूर करिएगा। सीड रेट की बात करें तो लेट सोइंग, लेट यानी कि ब्रॉडकास्टिंग, ब्रॉडकास्टिंग आप सभी लोग जानते हैं क्या, छिड़काव करना, छिड़काव विधि को ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं। 125 के जी इसमें क्या होता है कि स्पेसिंग कुछ मेंटेन की नहीं जाती, इसीलिए क्या होता है कि ज़्यादा इसकी बीज की आवश्यकता होती है। 125 के जी पर हेक्टर, पर हेक्टर क्या है बीज लग जाता है। जबकि डिबलिंग, अगर डिबलिंग की बात करें, D I double B dibbling की बात करें तो 25 से के जी से 30 के जी पर हेक्टर की आवश्यकता होती है। स्पेसिंग बिल्कुल मेंटेन की जाती है इसमें, ठीक है। स्पेस अगर दूरी की बात करें, दूरी की अगर ये, ये बिल्कुल याद कर लीजिएगा, दूरी कितना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट I am P question है। स्पेसिंग वीट में काफ़ी बार पूछा गया है। रो से रो यानी कि जो लाइन से लाइन की दूरी होगी बाईस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होती है, जबकि प्लांट के बाद एक प्लांट से दूसरे प्लांट की दूरी होगी वो होगी टेन सेंटीमीटर। जैसे ये रो हो गई, ठीक है, इस रो की दूरी कितनी होगी आपस में बाईस सेंटीमीटर, बाईस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होगी। जबकि अगर हम यहाँ पे प्लांट लगा देते हैं, यहाँ पे प्लांट लगा देंगे, देखिए लिखा आप यहाँ पे शो कर लीजिएगा, यहाँ पे प्लांट लगाया, यहाँ पे प्लांट, तो एक प्लांट से दूसरे प्लांट की दूरी कितनी होगी, टेन सेंटीमीटर होगी। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। बुआई के समय की बात करें तो नवंबर का पहला सप्ताह इसमें बुआई करते हैं, और रेन फेड कंडीशन में क्या करेंगे, अक्टूबर का दूसरा सप्ताह लेते हैं, यानी कि रेन फेड जहाँ वर्षा अधीन खेती की जाती है उसी जगह क्या कर लेंगे, पहले बुआई कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसे लग रही है कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करेगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेगा और लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल ना भूलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, चैनल को अगर किसी साथी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हम और आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आ सके साइंस से रिलेटेड। बुआई की विधि की का बात करें तो इसके चार पांच विधि कुछ इंपॉर्टेंट होती है, जैसे ड्रिलिंग की बात करें, ठीक है, ड्रिल आर मोस्ट कॉमन, ये क्या है, ड्रिलिंग की बात करेंगे तो सेकंड है ब्रॉडकास्ट की बात करेंगे, छिड़काव विधि जिसको कहते हैं, ठीक है। डिबलिंग की बात करें तो डिबलिंग दिखा लिख में क्या लिखा है, required less seed than other method. Dibbling में क्या होती है, सबसे कम सीड की आवश्यकता होती है अदर मेथड की तर-, तरफ से। ठीक है फ्रेंड, तीन हो गया। चलते हैं, ये क्या लिखा है, बिहाइंड द प्लो मेथड। आप सभी लोग जानते हैं कि हल के पीछे प्लो मतलब हल, हल के पीछे क्या लगाना है, सीड बुआई करना। ठीक है, ये क्या है, बुआई की कुछ मेथड है, जैसे कैरा मेथड। कैरा की मेथड की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कैरा मेथड, आप याद कर लीजिएगा। Kera method, when seed are dropped by hand in the furrow made by country plough. देखिएगा जो हमारा देसी हल होता है ना, आपको हम दिखा देते हैं अभी देसी हल, जैसे ये देसी हल हो गया ना, ये देसी हल होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें क्या करेंगे, जो ये फरो बना देता है, इसमें क्या बनेगा, जब ये हल लगाएगा तो उस जगह इस, इस पर टाइप में वी नोच के टाइप में बन जाएगा, तो इसको क्या करते हैं, फरो कहते हैं। इस जगह क्या करते हैं, सीड को ड्रॉप कर देते हैं, बीज को क्या कर लेंगे, इस जगह ड्रॉप फरो में डाल देंगे, हल के पीछे पीछे जैसे ही हल ये चल रहा है उसके पीछे पीछे सीड को भी ड्रॉप करते जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसको ही क्या कहेंगे, कैरा मेथड कहेंगे। आई होप कि आपको इतना बिल्कुल समझ में आया होगा कैरा मेथड क्या है। When seed are dropped by hand, हाथों द्वारा जाएगा, डाला जाएगा और फरो में डाला जाएगा। मैंने बोला ना ये जो बीज का स्थान है हल के द्वारा इस टाइम में बन जाता है सेप, तो ये बीज के स्थान में क्या क्या है, हाथ के द्वारा बीज में बीज डाला जाएगा हल के पीछे पीछे, कंट्री मेथड यानी कि जो देसी हल होता है। चलते हैं सेकंड पोरा की बात करें, पोरा method, seed are drop in furrow by funnel और नाई अटैच्ड टू प्लो। ठीक है, ये क्या होता है, प्लो के पीछे, जैसे ये मैंने आपको अभी डायग्राम शो किया था, जैसे ये हल है। ठीक है फ्रेंड, ये क्या है, हल है।
ये हल है, ये इसके पीछे क्या कर करी ली जाती है, एक कूप कीप टाइम में बना ली जाती है जिसमें फनल बनाए जाते हैं, इसके ऊपर एक बीज, इसमें बीज रखा जाता है, इसमें बीज डाला जाता है। तो जैसे हल चली गई इसमें द्वारा इसके पीछे पीछे क्या है अपना आप ही कुछ दूरी में क्या अपना बीज पड़ता जाएगा, तो इसको ही पोरा मेथड कहते हैं। फब्स की बात करें, इसका आप कुछ नहीं करना, आपको इंपॉर्टेंट है furrow irrigated raised bed system, यानी कि जो फरो होगी इसकी ऊपर ऊपर की इस टाइम में बनेगा, जब हम बार बार हल लगाएंगे तो इस टॉप में क्या करते हैं सीड बुआई कर लेते हैं। तो इसको आपको करना कुछ नहीं है, इसको करना है furrow irrigated raised bed system, इतना ही याद कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये पांच मेथड से आप चलते हैं वैरायटी की तरफ। वैरायटी की बात करें, गेहूं का जो बोना जीन है ना नॉरेंटन, यही रिस्पॉन्सिबल है किस चीज़ के लिए, ग्रीन रेवोल्यूशन के। आप याद कर लीजिएगा नॉरेंटन क्या है, बोना जीन है, याद फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉरेंटन यानी कि ड्वार्फ जीन कौन सा है, नॉरेंटन। नॉरेंटन जीन पहली एकल जीन किस्म लर्मा रोजा, जो इसकी पहली एकल किस्म थी ना, सिंगल, ठीक है, जीन थी, वो जो वैरायटी थी वो क्या है, लर्मा रोजा थी। तथा द्विजीनी किस्म, जो द्विजीन किस्म थी डुअल, तो वो थी सोनारा सिक्सटी फोर तैयार की गई किसके द्वारा, नॉरेंटन के द्वारा ही। ठीक है, अदर वैरायटी की बात करें तो कल्याण सोना, पेपर में कई बार कल्याण सोना और सोनालिका बिल्कुल याद कर लीजिएगा, LEO के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कल्याण सोना और सोनालिका, और साथ ही साथ सुजाता भी आप याद कर लीजिएगा। नॉरेंटेन क्या है, ड्वार्फ जीन है, इसको तो आपने याद करना ही है। ठीक है फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वैरायटी के लिए, नॉरेंटेन और सुजाता, कल्याण सोना, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है LEO के लिए भी। ठीक है, इरिगेट इरिगेशन की बात करें तो इरिगेशन देखिएगा, इसमें सिक्स इरिगेशन की आवश्यकता होती है। कितनी वीट में कितनी इरिगेशन के, वीट में यानी कि गेहूं में कितने सिंचाई की आवश्यकता होती है, वो होती है छः। याद कर लीजिएगा, पेपर में कभी-कभी सीधे तौर में पूछा जाता है गेहूं में कुल कितनी सिंचाई की आवश्यकता होती है, छः सिंचाई की आवश्यकता होती है। हम इसमें डिटेल में थोड़ा आपको बता देते हैं। फर्स्ट जब होती है सी आर आई स्टेज, यानी कि क्राउन रूट इनिशिएशन, ये कब आती है, इक्कीस दिन में आती है। ठीक है, स्टेज कब आएगी, जब बुआई के इक्कीस दिन बाद आएगी। It is most critical stage for of irrigation. ठीक है, सिंचाई के लिए क्या है, मोस्ट क्रांतिक अवस्था है, बहुत ही ज़रूरी इस समय करनी ज़रूरी होती है सिंचाई। अगर इस समय नहीं करेंगे तो पूरी पूरी फसल क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। ठीक है, zone transition zone between root and shoot is known as crown root initiation. बस आपको हमने बता दिया रूट एंड शूट के बीच को क्या कहते हैं, क्राउन रूट इनिशिएशन कहेंगे। टिलरिंग सेकंड की बात करें, टिलरिंग यानी कि जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, कल्ला फूटना भी कहते होंगे शायद। टिलरिंग से जो आती है चालीस से पैंतालीस डे के लगभग आती है। आपको कुछ नहीं करना, आपको सी आर आई के बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा। LEO के एग्जाम के जितने भी तैयारी कर रहे हैं सी आर आई के बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा। जितना हमने इसमें लिखा है काफ़ी है। कब कितने दिन बाद आएगी, इक्कीस दिन बाद आएगी। और मोस्ट क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, एक क्रिटिकल स्टेज भी है सी आर आई स्टेज।
टिलरिंग स्टेज आती है चालीस से पैंतालीस, ज्वाइंटिंग स्टेज आती है सिक्सटी से sixty five day day after sowing, sowing के साठ से पैंतालीस दिन बाद। और जबकि फ्लावरिंग यानी कि फ्लावरिंग स्टेज और बोटिंग स्टेज कब आती है, अस्सी से पचासी दिन में क्या आती है, ये स्टेज आती है। तो LEO के एग्जाम वाले आप याद कर लीजिएगा CRI Stage के बारे में, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं अब जो नेक्स्ट मिल्किंग स्टेज होती है, एक मिल्किंग होगी वो आती है सौ से एक सौ पाँच दिन डे आफ्टर सोइंग, जबकि टफ स्टेज जब आएगी वो एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस डे आफ्टर यानी कि सोइंग के एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन में आएगी। देखिएगा ये होती क्या tough stage, when milking fluid in wheat grain, जब क्या होगा जो गेहूँ का दाना होता है उसमें क्या होता है, मिल्क फ्लूइड बनना प्रारंभ हो जाएगा, ठीक है, जो बनना प्रारंभ होता है और ये क्या किस तरह हो जाता है, बनता है जो मिल्क फ्लूइड होता है वो हार्ड बनना प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। जब कच्चा होता है उसको फ्लूइड टाइम में होता है, लेकिन जैसे ही हार्ड बनना शुरू हो जाएगा तो उसी को क्या कहते हैं, डफ स्टेज कहेंगे। देखिए fluid in wheat grain turn harden, आप समझ गए होंगे जितना जो फ्लूइड होता है वो हार्ड बनना प्रारंभ हो जाएगा, वही स्टेज को क्या डफ स्टेज कहते हैं, जो आती है 115 से 120 दिन में आती है सोइंग के। यदि एक, अब इंपॉर्टेंट देखिए, यदि हमारे पास एक ही सिंचाई अवेलेबल है, ज़्यादा सिंचाई नहीं है, तो उस समय क्या करेंगे, CRI Stage में ही क्या करेंगे, सिंचाई करेंगे। छः स्टेज हमारे पास पूरी नहीं है, लेकिन हमें गेहूं की फसल को बचाना है तो हमें CRI Stage के बारे में ही सिंचाई देनी पड़ेगी, इसीलिए CRI Stage काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि दो सिंचाई है तो CRI और फ्लावरिंग स्टेज, जिसको बूटिंग स्टेज भी कहते हैं, इस समय ही हम सिंचाई करेंगे। यदि दो स्टेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा LEO एग्जाम के लिए। काफ़ी क्वेश्चन हमने आपके लिए इसमें, इसमें से बना दिया है, ठीक है। उर्वरक की बात करें तो उर्वरक नाइट्रोजन से 120 काफ़ी इंपॉर्टेंट उर्वरक नाइट्रोजन 120 केजी पर हेक्टर चाहिए, जबकि फास्फोरस साठ और साठ और पोटास 40 केजी पर हेक्टर चाहिए। फर्टिलाइजर और मैन्योर प्रबंध की बात करें, डोज की बात करें तो शुरू में क्या करते हैं, हाफ डोज नाइट्रोजन को डालेंगे और फुल डोज क्या करेंगे, फास्फोरस और पोटास को क्या करेंगे, एस बेसल बुआई के टाइम पर डाल देंगे। हाफ डोज के नाइट्रोजन को आधा डालेंगे, जबकि फास्फोरस को और पोटास को पूर्ण रूप से डाल देंगे। जो रिमेनिंग जो बचा हुआ नाइट्रोजन होगा आधा, यानी कि साठ के जी जो बच जाएगा, उसको टॉप ड्रेसिंग के रूप में क्या करेंगे, यूज करेंगे। किस समय, जब हम फर्स्ट इरिगेशन करेंगे। फर्स्ट इरिगेशन कब करते हैं, CRI Stage में फ्रेंड्स, ठीक है, आप लोग सभी लोग जान लीजिएगा। अंडर रेन फेड कंडीशन की बात करें, full dose NPK before sowing, जहाँ जो वर्षा आधारित खेती की जाती है वहाँ तीनों क्या करेंगे, पूर्ण रूप से क्या करेंगे, सोइंग से पहले ही क्या कर देंगे, इनको तीनों को सॉइल में इनकॉर्पोरेशन कर देंगे, यानी कि डाल देंगे, मिला दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप कि आप सभी लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आ रही होगी। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर लीजिएगा, ठीक है।
वीड मैनेजमेंट की बात करें खरपतवार प्रबंधन की, देखिएगा अब ये इंपॉर्टेंट, खरपतवार प्रबंधन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मोनोकोट जो वीड होते हैं, मोनोकोट यानी कि मोनोकोट आप सभी लोग जैसे घास कुल की फैमिली होती है, मोनोकोट सिंगल लीफ वाली। तो फेलेरिस माइनर क्या है, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है फेलेरिस माइनर, जिसको गेहूं का मामा भी कहा, कहा जाता है। उसको कंट्रोल के लिए कौन सा खरपतवार नाशी का यूज करेंगे, वो करेंगे Isoproturon. पेपर में आया था दो हज़ार पंद्रह के एग्जाम में आया था आइसो Isoproturon के बारे में। तो फ्रेंड्स आप लोग इसको भी देख लीजिएगा, Isoproturon फेलेरिस माइनर को Isoproturon का यूज करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है Isoproturon. 2015 के पेपर में ये आया हुआ क्वेश्चन है। जबकि डाइकोट, डाइकोट की बात करें, जिसको डाइकोट वीड कहते हैं, चिनोपोडियम एल्बम, ठीक है, जिसको जंगली चौलाई भी कहते हैं, टू फोर डी का यूज़ करते हैं। टू फोर डी का किसमें करते हैं, पोस्ट इमरजेंसी, जब क्या तीस से पैंतीस दिन की फसल खड़ी हो जाएगी उस समय हम चिनोपोडियम एल्बम का यूज करेंगे। फेलेरिस माइनर को हमने पिछली बार बनाया बताया था कि इसको मिमिक्री वीड भी कहा जाता है, सेम गेहूं की तरह होता है जब ये इनिशियल स्टेज में होता है, शुरुआती स्टेज में गेहूं की तरह ही दिखना प्रारंभ करता है। और टू फोर डी की बात करें तो टू फोर डी की फुल फॉर्म होती है two four dichloro phenoxy acetic acid भी इसकी फुल फॉर्म है। तो फ्रेंड्स अब ये कुछ वीड मैनेजमेंट के इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अब फेलेरिस माइनर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और Isoproturon कई बार पूछा भी गया, 2015 के LEO के एग्जाम में भी आया था कि गेहूं में सबसे ज़्यादा अधिक यूज़ होने वाला खरपतवार कौन, वो खरपतवार नाशी कौन सा है, यानी कि हर्बिसाइड कौन सा है, वो है Isoproturon. ठीक है फ्रेंड्स, सल्फर सल्फोसल्फ्यूरन भी है ये कि। चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट। देखिए अब कुछ इंपॉर्टेंट, ये हमने आपकी आज की क्रॉप पूरी कंप्लीट करा दिया। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट हम लेंगे। फल का प्रकार कैरियोप्सिस होता है और कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है, इसका फल टाइप फ्रूट टाइप कौन सा होता है, कैरियोप्सिस टाइप का होता है। कार्बोहाइड्रेट का प्रतिशत की बात करें तो बासठ से इकहत्तर प्रतिशत इसमें क्या होती है, कार्बोहाइड्रेट होता है। गेहूं में प्रोटीन जो पाया जाता है उसे ग्लूटेन कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी जितने क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये मत सोचना कि कोई भी एग्जाम ऐसे ही निकल जाए, सब्जेक्टिव है। तो आप सभी लोग अगर पेपर सब्जेक्टिव बनेगा, यानी कि जो सिलेबस आएगा सब्जेक्टिव बनेगा, तो डीपली कुछ कितना भी जा सकते हैं वो, क्योंकि इसमें जी के रीजनिंग वगैरह कुछ आने वाली है नहीं। तो आप लोग जान सोच सकते हैं कि पेपर कितना डीपली बनेगा, इसलिए आपको क्या करना है, ढंग से याद कर लीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि सर इतना डीप पढ़ा रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं। तो हम पूरा, हमने बोला ना पूरा सिलेबस आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे, इसलिए हम पूरी तैयारी के साथ आपके साथ लगे हुए हैं। आपको करना क्या, आपको करना है चैनल को शेयर, अधिक से अधिक शेयर करेगा और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अगर रेड कलर का बटन में बगल आ रहा होगा उसको प्रेस कर लीजिएगा और घंटा बना हुआ आएगा उसको भी दबा लीजिएगा, ताकि आप तक जितने भी हम वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स ठीक है, गेहूं का परीक्षण भार की बात करें, टेस्ट वेट की बात करें, तो हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था और आपने कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना है कि फैलरिस माइनर जो होता है, गेहूं का मामा जो खरपतवार होता है, उसके बीज का टेस्ट वेट कितना होता है। क्वेश्चन है आपके लिए, फैलरिस माइनर का टेस्ट वेट कितना होता है, फैलरिस माइनर का टेस्ट वेट कितना होता है, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर लीजिएगा। अगर किसी साथी ने अभी तक ये टेस्ट वेट वाली वीडियो नहीं देखी तो आप उसको देख सकते हैं, उसमें हमने सभी क्रॉप के बारे में बताया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, गेहूं के जो टेस्ट वेट होता है वो 40 ग्राम होता है, जबकि पुष्प कर्म की बात करें, इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो इसको क्या कहते हैं, स्पाइक कहते हैं। और धान के जो कहते हैं, जो चावल होता है उसको क्या कहते हैं, पेनिकल कहा जाता है इन्फ्लोरेसेंस को। Emmer wheat is known as Triticum dicoccum भी कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमने बताया भी आपको। Spacing of row to row कितना होता है, बाईस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है। सभी इंपॉर्टेंट जितने हमने लिखे हुए हैं, काफ़ी हम मेहनत करते हैं आप लोगों के साथ। आपको क्या करना है, हमसे ज़्यादा मेहनत करनी है। जितने भी हम पढ़ा रहे हैं उसको बिल्कुल ढंग से रट लीजिएगा। ये ना सोचिएगा कि पेपर डिले हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, डिले भी हो रहा है तो आपको प्रॉपर समय मिल पा रहा है, वरना क्या हबड़ तबड़ में आपको कहीं कोई टॉपिक छूट जाता तो दिक्कत हो सकती थी। सिंचाई के लिए क्रांतिक अवस्था होती है, कौन सी होती है क्रिटिकल स्टेज इरिगेशन के लिए, वो सी आर आई स्टेज होती है और जो 21 दिन बाद आती है। वह जीन जो रिस्पॉन्सिबल होता है बौनी प्रजाति के लिए, वो कौन सा जीन है, नॉरिन टेन। हमने आपको पहले भी बताया। मिमिक्री वीट की बात करें, मिमिक्री वीट फेरेरिस माइनर है, जिसे गेहूं का मामा भी कहते हैं। और hazard into adjoining pulse crop, अगर किसी भी पल्स क्रॉप के पास क्या करेंगे हम, क्योंकि टॉप ड्रेसिंग रूम में करेंगे किस चीज़ का, टू फोर डी का, तो कहीं ना कहीं जो अगर बगल में प्लस प्लस पल्स क्रॉप होगी यानी कि दलहन फसल होगी, उसमें क्या करेंगे इसका ड्रिफ्ट हैजार्ड उड़ के क्या होगी, जितने भी ये खरपतवार नाशी है ना टू फोर डी, उसका क्रॉप में पल्स क्रॉप में इफेक्ट करेगा और कहीं ना कहीं ये फसल को लॉस पहुंचाता है। Drift hazard into adjoining pulse crop is due to spray of two four D के कारण होता है। Central zig zag axis of wheat spikelet is called rachis कहा जाता है। देखिएगा जो वीट होता है ना, गेहूं के दाने, कभी आपने देखा होगा इस, ये इस टाइप का बना हुआ होता है, इसको रैचिस कहा जाता है। ठीक है, यही क्या है, गेहूं के दाने बनने प्रारंभ हो जाते हैं। पिछली वीडियो में मैंने पैनिकल बताया था, इस बार क्या है, स्पाइकलेट के कॉल्ड इज रैचिस कहा जाता है। ठीक है friends, first man made cereal काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट मैन मेड सीरियल्स मनुष्य द्वारा तैयार किया गया वह है, यानी कि पहला मनुष्य द्वारा तैयार किया गया धान कौन सी फसल है, Tritical, Tritical. ठीक है, अब कई बार पेपरों में पूछा गया है Tritical किसका क्रॉस है, वो क्रॉस है वीट एंड राई का, यानी कि गेहूं और राई का क्रॉस है Tritical. फ्रेंड्स इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितने भी हम बता रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन है ना ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, परीक्षा उपयोगी। प्रोटीन प्रतिशत होता है आठ से ग्यारह परसेंट प्रोटीन होता है। सही ढंग से भंडारण के लिए नमी होनी चाहिए, दानों में नमी होनी चाहिए। अगर हम किसी यानी गेहूं की फसल को भंडारण करना चाहते हैं हार्वेस्ट करने जाते हैं उनको मॉइस्चर कितना होना चाहिए, किसमें, दानों में तो होना चाहिए 10 से 12% होना चाहिए। पेपर में कई बार पूछा है। Moisture content at harvesting stage in wheat, जब वीट के हार्वेस्ट कर रहे होंगे हम तो उस समय कितना होना चाहिए मॉइस्चर, उसमें 25 से 30% होना चाहिए हार्वेस्ट कर समय, यानी कटाई करते समय, और जब स्टोरेज करेंगे, भंडारण करेंगे तो 10 से 12% होना चाहिए मॉइस्चर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बायो फर्टिलाइजर जो इसमें यूज होता है वो होता है एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर, ठीक है फ्रेंड्स। देखा recommended ratio for wheat and mustard, देखा वीट और मस्टर्ड क्या होती है, हम क्या करेंगे बताएंगे आपको जब इंटरक्रॉप क्या होता है, ये सब इन चीज़ों इन चीज़ों के बारे में इंटरक्रॉप करेंगे। इंटरक्रॉप में क्या करेंगे, नाइन रेशियो, मिक्स क्रॉप क्या होता है, ये सब चीज़ें इसमें इंटरक्रॉप के लिए नाइन रेशियो, नौ लाइनें किसकी होगी, नौ लाइनें हमारी वीट की होगी। देन क्या करेंगे, एक मस्टर्ड की ऑयल यानी कि सरसों की लाइन लगा लेंगे। सरसों भी क्या है, रबी खेती की, रबी की फसल है, तो इससे काफ़ी अच्छा ये रिस्पॉन्स देता है। नाइन रेशियो वन रखेंगे, ठीक है friends. Export quality of wheat is influenced by, देखा जो हमारी जो निर्यात करने वाली जो गेहूँ होती है ना, वो किसके द्वारा प्रभावित की जाती है, करनाल बंट लगता है इसमें डिजीज़, किसमें, गेहूं में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। करनाल बंट किसमें लगता है, गेहूं में लगता है, ये डिजीज़ लगता है। ये क्या करेंगे, जितने भी हमारे निर्यातक फसल होती है, जितने भी हमारे निर्यात करने वाले फसल होगी, ये क्या करनाल बंट उसको क्या कर देगा, काला कलर कर देगा। कहीं ना कहीं ये देखिएगा फ्रेंड्स, जो क्वालिटी है ना गेहूं की, उसको क्या करेगा, ख़राब कर देगा, प्रभावित करेगा। इसलिए क्या करेंगे, इसको डिजीज़ को बचाने के लिए काफ़ी बार छिड़काव किया जाता है फसलों में, और उसकी देख रेख में करनाल बंट ना हो ऐसे बीज को किनारे कर दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। डिजीज़ के बारे में हम स्पेशल क्लास लेंगे, सभी जितने भी क्रॉप्स होंगे उनके बारे में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करिएगा। काफ़ी हम हर वीडियो आपके लिए लाएंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट होगी क्लास, वो क्लास होगी आपकी मेज क्रॉप, और साथ ही साथ हम बाजरा और मिलेट जितने भी होंगे उनके बारे में हम डिटेल में मतलब शॉर्ट में बताने की कोशिश करेंगे, और जितना हो सके पेपर से रिलेटेड उनको हम काफ़ी एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ ही साथ सॉइल साइंस भी हम स्टार्ट करने वाले हैं, आप बने रहिएगा हमारे साथ टारगेट विद Suresh Baudh में। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करेगा, वीडियो को अधिक अधिक शेयर करेगा और सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएगा। जय हिंद, जय भारत। आज के लिए इतना ही।